आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello student, यहाँ क्वेश्चन देखा, क्वेश्चन में रहेगा the amplitude of a wave disturbance propagating along positive x-axis is given by. First वाले जो दे रखा है आपका y is equal to given है one by one plus x square. कब है ये? T इक्वल टू जीरो पे है और t is equal to four second, चार सेकेंड में बोल रखा है कि अब जो y का है equation one by one plus x minus two का होल स्क्वायर है ना, जहाँ पे x और y metre में। बोला गया the shape of the wave disturbance does not change with time, मतलब कि शेप डिस्टर्ब नहीं हो रहा, तो वेलोसिटी ऑफ वेव आपसे अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन पूछा जा रहा है ना। देखो सिंपल सा लॉजिक है, अगर मैं फर्स्ट वाला जो इक्वेशन देखूँ तो y is equal to क्या दे रखा है, one by one plus x square दे रखा है। ये कब है? T is equal to zero पे। अब इसका ना हल्का सा हम लोग ग्राफ बनाने का प्रयास करते हैं ना कि इसका ग्राफ कुछ मतलब एग्जैक्ट नहीं बनाएंगे बट हल्का सा फील करते हैं कि कैसा दिख रहा होगा, उस पर बात करते हैं ना लगभग लगभग। तो देखो सिंपल सा लॉजिक ये है कि अगर इस इक्वेशन को देखो तो इस इक्वेशन में मैक्सिमा जो आएगा, क्योंकि ये एक्स स्क्वायर जो है आपका वो ऑलरेडी ऑलवेज क्या होगा, ग्रेटर इक्वल टू जीरो होगा। मैथ्स में इतना तो हमने पढ़ रखा है क्योंकि पॉजिटिव टर्म है, क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है। तो ये कब होगा, मतलब ये जो पूरा का पूरा जो टर्म है ये मैक्सिमम कब होगा, ये y मैक्सिमम कब होगा, y मैक्सिमम तब होगा जब आपका डी न्यूमरेटर मिनिमम होगा, ठीक है। और डी न्यूमरेटर मिनिमम कब होगा, जब आपका x का वैल्यू मिनिमम होगा, और x का वैल्यू मिनिमम आपका जीरो ही हो सकता है क्योंकि बाहर हमने स्क्वायर लगा रखा है ना, क्योंकि अगर नेगेटिव टर्म ही लोगे तो आपका स्क्वायर बना करके वो पॉजिटिव कर देगा। तो x इक्वल टू जीरो पे एक्चुअली इसका मैक्सिमम आएगा, ठीक है। और इसका एक्चुअली वैल्यू क्या होगा, अगर आप जीरो डालोगे तो y का वैल्यू वन आ जाएगा। तो ये कुछ ऐसा दिखेगा, देखिए ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मैक्सिमम आएगा। और इनफैक्ट अगर आप x का वैल्यू बढ़ाओ, जैसे x का वैल्यू वन रखो तो ये पूरा का वैल्यू वन बाई टू हो जाएगा, या फिर माइनस वन रखो तो माइनस वन का स्क्वायर करोगे तो फिर से वन हो जाएगा, तो फिर से वन बाई टू हो जाएगा। मतलब कि कुछ ऐसा दिखेगा, ध्यान दीजिएगा, ये कुछ ऐसा दिखेगा, आगे का नहीं पता बट ऐसा तो दिख रहा होगा, क्योंकि जैसे ही आप x का वैल्यू बढ़ाओगे तो ये वैल्यू फर्दर फंक्शन डिक्रीज करने लगेगा। ये कब है, x इक्वल टू जीरो पे, और ये कब है ग्राफ, ये t इक्वल टू जीरो पे। अब हुआ क्या कि जैसे ही हमने आगे देखा, आगे मतलब कि t इक्वल टू फोर पे देखा, तो अब जो हमारा y का जो इक्वेशन दिखा वो हमारा इक्वेशन दिखा one by one plus x minus two का होल स्क्वायर, अगेन ये स्क्वायर है। अब ये जो वैल्यू है ये मैक्सिमम कब होगा, जब नीचे वाला मिनिमम होगा, डी न्यूमरेटर मिनिमम होगा, और ये कब होगा, जब ये वाला वैल्यू जीरो हो जाए, ठीक है। क्योंकि ओवरऑल होगा क्या कि जब भी अगर आप वन भी रखोगे तो नेगेटिव बन करके कुल मिला के पॉजिटिव हो जाएगा, क्योंकि नेगेटिव का स्क्वायर करोगे तो पॉजिटिव बन जाएगा। तो x इक्वल टू टू पे जब आप x इक्वल टू टू रखोगे तब जा करके ये वाला टर्म जीरो हो जाएगा, और फिर जा करके आपका जो y है मैक्सिमम आएगा और वो वन आ जाएगा। इसका मतलब कि x इक्वल टू टू, अगर मान लीजिए x इक्वल टू जीरो था तो x इक्वल टू टू मान लेते हैं कि हमारा यहाँ पे होगा, तो सेम यही ग्राफ बनेगा, बट अब ये यहाँ पे बनेगा ऐसे, क्योंकि यहाँ भी तो वो डिक्रीज ही कर रहा होगा, क्योंकि अगर आप x का वैल्यू वन रखो तो वन रखोगे तो फिर से वन बाई टू आएगा, या फिर माइनस वन रखो तो उस टाइम पे माइनस वन और माइनस टू माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, और इसका स्क्वायरिंग कर लोगे, ओके। मतलब ओवरऑल जैसे जैसे आप x का वैल्यू बढ़ाओगे तो ये वैल्यू डिक्रीज कर रहा होगा, ठीक है। तो मैक्सिमम हमारा यहाँ पे मिला। अब आप बस इतना देखो कि ये जो मैक्सिमम है वो जो मैक्सिमा जो है वो कितना चला, तो ये चला इतना, इतना चलने का मतलब कि ये कुल मिला के कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया मैक्सिमम फोकस करके, तो ये चला आपका दो मीटर, गॉट इट। कितने टाइम में चला, ये कब था, ये टी बराबर जीरो पे था और ये टी बराबर चार पे था। अब सिंपल सी बात है कि हमारा अगर बात करें स्पीड, तो स्पीड क्या होता है, speed is equal to distance upon time होता है। हमें स्पीड पूछ रखा है, डिस्टेंस कितना चला है टू, टाइम कितना लिया चार, इसको अगर आप सॉल्व करो तो जाएगा वन बाई टू, मतलब कि point five metre per second. Okay, so option option number one is the correct ना। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।